हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Comic Fan पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं रात का रक्षक डोगा की एक रोमांचक कॉमिक्स डोगा जेल में। दोस्तों ये कॉमिक्स डोगा की एक रोमांचक सीरीज क्यों फेंका कूड़े पर सीरीज की अगली कॉमिक्स है। इससे पहले की कहानी आप कॉमिक्स डोगा माय ब्रदर में पढ़ चुके हैं। जिन दोस्तों ने ये दो कॉमिक्स क्यों फेंका कूड़े पर डोगा माय ब्रदर नहीं पढ़ी है वो जरूर पढ़े। ये दोनों कॉमिक्स चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है। इससे आगे कहानी के लिए चलिए शुरू करते हैं ये कॉमिक्स। अपराधियों के हौसले आज बुलंद हो गए हैं। आज मुंबई वासियों के चेहरों पर मुर्दनी छा गई है। कानून के चेहरे पर आज रौनक है। हो भी क्यों ना, क्योंकि आज पहुंच चुका है डोगा जेल में। संजय गुप्ता की पेशकश। नए साल की पूर्व संध्या पर पूरी मुंबई आज दुल्हन की तरह सजी हुई थी। लोग चाहते थे कि जैसे ही घड़ी की सुइयां रात्रि के बारह बजाए, उनके दुख, उनकी तकलीफें, उनकी समस्त परेशानियां सांप की केचुलियों की तरह उनके शरीर का साथ छोड़ दे और आने वाला कल एक नवजात शिशु की किलकारियों की तरह उनकी जिंदगी में सुख और खुशियों की दस्तक देता हुआ आए। Hi Kiran, dance with me. Okay, let's celebrate new year. यहाँ पर हर कोई टेंशन फ्री होने की कोशिश कर रहा था और यहाँ किसी की टेंशन पल प्रतिपल बढ़ती जा रही थी। हाँ, मैं भी न्यू ईयर सेलिब्रेट करूंगा। क्लिक। मगर इन पिस्टलों के साथ, इन गनों के साथ और इन दस हजार गोलियों के साथ। छनाक, आ, ताड़ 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 धाड़, उफ, रन रन। बुलेट मैन आज दस हजार लोगों पर खर्च करेगा अपनी दस हजार गोलियां। ताड़ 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 ताड़, आ, वो, ताड़ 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 ताड़। या तो आज दस हजार मरेंगे या अकेला डोगा आकर खा ले बाकी की गोलियां। वो वो, मुझे डोगा चाहिए, I want डोगा, वरना मेरी कोई गोली आज बेकार नहीं जाएगी। मरेंगे पूरे दस हजार, टेन थाउजेंड। हा हा हा, जिंग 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 जिंग। ओ गॉड, नीचे लेट जाओ, ये तो कोई पागल हत्यारा है, कहता है दस हजार मारेगा, उसे डोगा चाहिए। उफ, नया साल शुरू होने में सिर्फ एक मिनट बचा है। इसने खून से रंग दिया है उसकी खुशी को। किसी की खुशियां खून से नहीं रंगेंगी। ले आ गया डोगा, जिंग जिंग जिंग। अपनी दस हजार गोलियां मुझ पर चला हत्यारे। डोगा, अगर तू ना आता तो मुंबई नए साल का स्वागत लाशों से करती डोगा। लाश से तो तेरी अब भी करेगी।
लाश से तो अब भी करेगी, मगर वो लाश तेरी होगी। धड़। जिंग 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 जिंग। वो लाश तेरी होगी डोगा, वो लाश तेरी होगी बुलेट मैन। तड़ाक। जिस दिन मैंने अपने चेहरे पर यह कुत्ते सा मास्क धारण किया था, उसी दिन एक कसम खाई थी कि लाशें गिराऊंगा। बटाक। मुझे तुम जैसी हर हत्यारी सूरत में एक डाकू हलकान सिंह दिखाई देता है, जिसने मुझे हिंसा और दरिंदगी दिखाई। धड़ाक। वो सूरत दिखाई पड़ती है जिसने मुझे गंदगी से भरे टोकरे की तरह कूड़े के ढेर पर फेंका। धड़। ये और भी बड़ी हिंसा थी, उस हिंसा की शुरुआत थी जो मेरी जिंदगी का एक अहम हिस्सा बनने वाली थी। मैं तो निर्दोष था जिसे कूड़े के ढेर पर फेंका गया था, लेकिन तुम जैसे हत्यारे जानबूझकर अपने स्वार्थ, अपने लालच के कारण अपराध की गंदगी पर आकर गिरते हैं। आज तक मुझे इस बात का जवाब नहीं मिल पाया कि मुझे क्यों फेंका गया कूड़े पर, लेकिन डोगा ने तुम्हें क्यों फेंका कूड़े पर, इसका जवाब सारी मुंबई को अपने आप ही मिल जाएगा। तू दस हजार गोलियां लाया था मेरे लिए, अब देख उन्हीं गोलियों से मैं तेरा जिस्म कैसे छलनी करता हूं। तड़ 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 तड़। तेरा पोस्टमार्टम करने वाला डॉक्टर भी ये नहीं बता पाएगा कि मेरी कौन सी गोली ने तेरा कौन सा अंग फाड़ा। तड़ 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 तड़। डोगा रुक जाओ, रुक जाओ डोगा, आई से स्टॉप। तड़ तड़। उठ खड़ा हो, चला गोलियां, दस हजार चला, डोगा पर चला, पर किसी निर्दोष को नहीं मरने देगा डोगा। डोगा गोलियां चलाना बंद करो, वो मर चुका है। He is no more, he is dead. हाँ, मरना ही था इसको, टूटना ही था इसकी खोपड़ी को, मेरे हाथों चकनाचूर होना ही था इसकी खोपड़ी हड्डियों को, क्योंकि ऐसे ही हाथों अनाथ होकर डोगा बनने वाले किसी इंसान की भावनाएं मर जाए, इंसान बने रहने की उसकी हिम्मत टूट जाए या उसकी इंसानियत चकनाचूर हो जाए, ये उससे तो कहीं अच्छा है। डोगा पागल हो गया था। डोगा तो है ही पागल, लेकिन उसे पागल बनाया किसने? बुलेट मैन जैसे हत्यारों के कमीने और वहशीपन ने। वो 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 हटो हटो, पुलिस को रास्ता दो। लेकिन डोगा को रास्ता कौन देगा? इसे ये जवाब कौन देगा कि उसे किसने फेंका कूड़े पर? न्यू ईयर के रंग में भंग पड़ गया, लेकिन हम सब खून में रंगने से बच गए। मगर ये किरण कहाँ गई? उसे ये जवाब कौन दे सकता है कि उसे किसने फेंका कूड़े पर? क्योंकि आज मैंने उसे गौर से देखा, आज मैंने महसूस किया कि डोगा वास्तव में डोगा क्यों है। आज मैंने उसकी कसमसाहट को करीब से देखा है जिसने उसे डोगा बनने पर मजबूर किया है। आज मैंने देखा है कि अपराध से लड़ते वक्त वो एकाएक इतना हिंसक क्यों हो जाता है, इसलिए नहीं कि उसने दरिंदगी देखी है। अरे किरण रुको, दोस्तों और पार्टी को छोड़कर कहाँ जा रही हो? Happy new year.
क्यों फेंका कूड़ों पर? हाँ, ये एक प्रश्न आज भी उसके दिलो दिमाग को सांप की तरह डस रहा है। ये प्रश्न जहर बनकर आज भी उसके रगों में बहता है और जब भी ये विष अपना असर दिखाता है, जब भी उसे बुलेट मैन जैसे सांप दिखते हैं, वो हिंसक हो जाता है। अगर उसे इस प्रश्न का उत्तर मिल जाए तो शायद डोगा के कुत्ते जैसे मांस के नीचे जो सूरत है, वो सूरत जो सभ्य समाज का हिस्सा है, शायद उसे आगे बढ़ने का रास्ता मिल जाए। उसे ये रास्ता मैं दिखाऊँगी। सूरज की रगों में लावा उबल रहा था। ताड़ ताड़ ताड़। नहीं, मैं उस रास्ते पर आगे नहीं बढ़ सकता। डोगा वाला आक्रोश उसके चेहरे के चप्पे चप्पे को अपने पांवों तले रोंद रहा था। कभी नहीं बढ़ सकता मैं उस रास्ते पर। हूँ, ताड़ ताड़ ताड़। सूरज, तुम होश में नहीं हो। किस रास्ते पर बढ़ने की बात कर रहे हो? हाँ अदरक चाचा, मैं होश में नहीं हूँ, क्योंकि रिश्तों की जो सड़क दिखी थी, मैं उस पर चल नहीं सकता। किरण, जो मेरी बहन है, उसे बहन कह नहीं सकता। भानु और सूर्य, जो मेरे भाई है, उन्हें भाई नहीं कह सकता। वो जस्टिस चौधरी, जो बाप है मेरा, उसे बाप नहीं कह सकता मैं। मुझे ये तो पता चल गया कि अनाथ नहीं हूँ मैं, कुत्ते का बच्चा नहीं हूँ, गटर की पैदाइश नहीं हूँ। तड़ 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 तड़। लेकिन फिर भी वहाँ जाकर मेरे हाथ उसका गिरेबान नहीं थाम सकते, जुबान उससे पूछ नहीं सकती कि बताओ क्यों फेंका कूड़े पर। तू उस जमीन पर क्यों चलना चाहता है जो कांटों की बनी है? तू उसी रास्ते पर चल जिस रास्ते पर पहले चलता था पर और अभी भी चल रहा है। बस याद रख, तेरे सारे रिश्ते मुझ पर, मोनिका पर और चीता पर आकर खत्म होते हैं। याद रखने की कोशिश करता हूं अदरक चाचा, लेकिन फिर भी रास्ता भटक जाता हूं। ये जानते बूझते भी पांव उसी रास्ते पर चलना चाहते हैं कि रास्ता खराब है, वो घायल होंगे। डोगा को उसी रास्ते पर लाने के लिए अपने प्रयासों में जुटी थी किरण। हाँ भानु, मेडिकल साइंस इस बात का प्रमाण है कि पिता और पुत्र के डीएनए आपस में मिल सकते हैं, लेकिन डोगा और सूर्य के डीएनए आपस में क्यों मिलते हैं? इसका जवाब तो हमारे पिताजी ही दे सकते हैं। इसका सीधा सा जवाब ये है कि हमारे पिता जस्टिस चौधरी, जो का जो कि ना सिर्फ हमारे भाई सूर्य के भी पिता हैं, बल्कि डोगा के भी पिता हैं। इस सच्चाई को अवाक होकर सुन रहे थे जस्टिस चौधरी। सिर्फ आप पापा, सिर्फ आप हमें बता सकते हैं कि डोगा को क्यों फेंका कूड़े पर। मुझे बताइए पापा, इस एक जवाब से किसी की जिंदगी सुधर सकती है। आखिर वो भी तो आपको आपका अपना ही है, हमारा भाई ही तो है वो।
उसकी वजह है किरण, उस बच्चे के पैदा होते ही मेरी पत्नी मालती की मौत हो गई थी। मुझे उस बच्चे से नफरत हो गई थी, इसलिए इसलिए मैंने उसे कूड़े पर फेंक दिया। लेकिन अपनी उस हरकत पर बाद में मैं बहुत पछताया था। मैं वापस गया था उसे लाने, पर वो मुझे वहाँ नहीं मिला था। मैंने उसकी बहुत तलाश करवाई, वो मुझे ना मिला। हाँ, मैं उसका अपराधी हूँ किरण। मैंने जो किया वो नरसंसता थी। कहानी 19 पेज से जारी। थ्रिल हॉरर सस्पेंस की ये धमाकेदार कॉमिक्स, हत्यारे बाल, आत्माराम, कब क्यों और कहाँ, सार्जेंट भूतनाथ, भूत इंस्पेक्टर, जेल शरीर, बारासिंगा, मरा जिंदा मरा, will be uploaded soon. सतयुग, त्रेता युग और द्वापर युग, हर युग में मैंने मारा है इस ममता पाठक को, और अब कलयुग में भी ये मेरे हाथों मरेगी। इस बार तू इसे नहीं मार पाएगा युग हत्यारे। कलयुग में इसे तुझसे जरूर बचाएगी शक्ति, लेकिन इस बार मेरे हाथों जरूर मरेगा युग हत्यारा। राज कॉमिक्स में शक्ति सीरीज का रोमांचक कॉमिक विशेषांक जरूर पढ़े, ये कॉमिक चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है। जो हुआ सो हुआ, लेकिन अब आप अपने उस गुनाह पर हमेशा के लिए पर्दा नहीं डाल पाएंगे। आपको उस बच्चे को अपनाना होगा। समाज में डोगा को भी वही जगह देनी होगी जो हमें मिली है। उसे भी बाप का नाम देना होगा। बताना होगा सारी दुनिया को कि डोगा अनाथ नहीं है, वो जस्टिस चौधरी का बेटा है। बताइए पापा, क्या आप ऐसा कर पाएंगे? अगर आपका जवाब ना में है तो अपनी रिश्तों की किताब में से अपनी बेटी का नाम हमेशा के लिए काट देना। नहीं, ऐसा करने की मुझ में हिम्मत नहीं है। डोगा को खोने के बाद उसे वापस पाने के लिए मैं बहुत तड़पा हूँ। लेकिन क्या डोगा हमें स्वीकार करेगा? मेरे प्रति जो गुस्सा व घृणा उसके दिल में है, क्या वो दूर होगी? आप सिर्फ अपने पाप का बोझ हटाइए पापा। मुझे सूर्य से भी बात करनी होगी। आप सिर्फ अपने पाप का बोझ हटाइए पापा। डोगा अपने गुस्से, अपनी नफरत और अपनी घृणा का बोझ हटाता है या नहीं, ये आप उसी पर छोड़ दीजिए। जले हुए उस चेहरे के चप्पे चप्पे पर डोगा के प्रति नफरत व प्रतिशोध की चिंगारियां उड़ रही थी। क्या कहा तूने टाइगर, क्या कहा तूने? डोगा का पीछा छोड़ दूं? बिजली की तारों से बांध दिया था उसने मुझे। ये चेहरा उसी बिजली ने जलाया है, लेकिन किस्मत से मैं बच गया। जानता है किस लिए? डोगा को मारने के लिए। उफ, छनाक। और तू कहता है मैं उसका पीछा छोड़ दूं? अरे अभी तो एक बुलेट मैन मरा है। मैंने तो उसके खिलाफ हथियारों की पूरी टीम खड़ी की है जो उस कुत्ते को ढूंढकर उसके टुकड़े टुकड़े करेगी। जिंग जिंग जिंग।
बीबी नाम है मेरा, ब्रिलियंट बी। छोड़ूँगा नहीं मैं उस कुत्ते के बच्चे को। उसकी मौत मेरा मकसद है। जिंग कड़ाक। अब हम दोनों में से एक ही ज़िंदा रहेगा। इस विषय में जानने के लिए पढ़े डोगा माई ब्रदर। इस सीरीज़ की इससे पहले की कॉमिक्स ये कॉमिक्स चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, ज़रूर पढ़े। और चलिए दोस्तों, इस भाग में इतना ही। ये रोमांचक कॉमिक्स की कहानी जारी है, अगले भाग में भी। मिलते हैं इसी कॉमिक्स के अगले भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद।